Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब अच्छे होंगे, ठीक है ना। तो आज आपके इंपॉर्टेंट दो तीन इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बात करूंगा। फर्स्ट आपके जो अग्निवीर आर्मी के एग्जाम हो रहे हैं, जिनके एग्जाम हो गए उनके सेक्शनल कट ऑफ कितनी जाएगी उस पर बात करेंगे। सेकंड आपके बात करेंगे कि अब से airforce का प्रिपरेशन कैसे करें, क्योंकि एक महीना बचा हुआ है, आखिर क्या करना है लास्ट में इम्पोर्टेंट वो बताएंगे। और थर्ड मोस्ट इम्पोर्टेंट आपके नेवी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट डाउट जो कमेंट सेक्शन में आए थे उसके बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं आर्मी अग्निवीर का कट ऑफ। देखो पेपर आपका जो हुआ था, पेपर का अगर बात करें डिफ़िकल्टी लेवल की बात करें तो पेपर उतना डिफ़िकल्ट नहीं आया है, ठीक है ना। अब सुनो, हंड्रेड क्वेश्चन थे। अब सीन ये बन रहा है कि बहुत सारे जितने भाई का रिव्यू मैं वीडियो देखा हूँ, ठीक है ना, जितने भी दोस्तों का रिव्यू देखा हूँ सब बोले पेपर बहुत अच्छा गया, बहुत अच्छा गया। आखिर कितने मार्क्स पे मैं सिक्योर महसूस करूँ कि मेरा फिजिकल के लिए एडमिट कार्ड आ जाएगा और मेरिट भी आ जाएगा। देखो अब ध्यान से सुनो, तो पेपर वाकई आसान आए हैं, ठीक है ना, आसान पेपर आया है, चाहे वो जीके हो, रीजनिंग हो, मैथ्स हो, पेपर तो आसान आया है। तो अब इस पर कट ऑफ क्या रहेगी, तो कट ऑफ ध्यान से सुनो, अगर आपको फाइनल मेरिट में जगह बनानी है तो सेवेंटी से कम कोई उपाय नहीं है। फाइनल मेरिट की बात कर रहा हूँ। अगर आपके चाहते हो कि ना मुझे सिर्फ फिजिकल तक एडमिट कार्ड आ जाए, फाइनल मेरिट तक ना हो पाएगा कितना में, ये भी जानना जरूरी है आपके लिए। तो सुनो ध्यान से, अगर आपके पचास से लेकर साठ नंबर के बीच में आएंगे तो ये तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि आपके फिजिकल के लिए एडमिट कार्ड आ जाएंगे, लेकिन मेरिट का खतरा हो जाएगा, मेरिट नहीं बनेगा। अगर आपके सेवेंटी प्लस आ रहा है तो कंफर्म हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोलता हूँ कि आपकी फाइनल मेरिट बन जाएगी, समझ गए। और इस चीज़ को जान लो कि पेपर बहुत सारे भाइयों ने जो प्रिपरेशन कर रखा था, पेपर आसान आया था, और जिसका पचास से ऊपर मार्क्स बन रहे हैं वो फिजिकल के लिए आग लगा दो सीधा। मेहनत दबा के करो, रेगुलर करो, हर दिन करो। रनिंग फिजिकल से रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं बचने चाहिए, क्योंकि आपके रनिंग में पाँच मिनट फोर्टी फाइव सेकेंड तक ही मिलते हैं लास्ट, समझ गए। तो इस चीज़ को ध्यान रखो, रनिंग में पूरा फुल फोकस कर दो, रिटर्न आपका ज़बरदस्त गया, अच्छा गया तो, समझ गए। इस चीज़ को ध्यान रखना। और सबसे इम्पोर्टेंट इस बात पे ध्यान रखना कि अगर आपके सेवेंटी प्लस मार्क्स बने तो आपको तो कोई रोक ही नहीं सकता फाइनल मेरिट आने में, मतलब मेरिट में आने में, ठीक है। तो ये चीज़ों को ध्यान रखना, बहुत सारे भाइयों का कमेंट था इसलिए इस पर वीडियो बनाया। अब सेकंड बात करते हैं आपके इंपॉर्टेंट किस चीज़ के बारे में, आपके बात करते हैं airforce के। देखो बहुत सारे भाइयों का ये कमेंट आ रहा था, स्ट्रैटेजी मैंने इससे पहले वीडियो दे दिए थे, लेकिन अब बचा रहा था कि भैया पढ़ तो बहुत लिए हैं लेकिन मेरा प्रिपरेशन कैसा ये पता नहीं चल रहा है। इसको पता करने के लिए आपको करना नहीं है, सिंपली आपको टेस्ट लगाने हैं, चाहे फ्री के हो चाहे पेड के हो, कहीं से लगाओ। बहुत सारे आजकल वेबसाइट है, टेस्ट बुक है आपका, अ, परीक्षा ऐप है, बहुत सारे टीचर लॉन्च करते हैं, ठीक है ना। तो सारे को करना क्या, ग्रेड अप है, बहुत सारे हैं, ठीक है ना। तो आपको करना क्या है कि आपको वो टेस्ट लगाने हैं, उसी से आपका पता चलेगा कि आपकी प्रिपरेशन कैसे है। क्योंकि अब लगभग एक महीने एग्जाम बचा है और अब से मॉक टेस्ट लगातार हर दिन लगाना है और एनालिसिस करना है, ठीक है ना। इसी से आपका स्कोर भी बूस्ट होगा और बिना मॉक के तो आप भूल ही जाओ कि आपका सिलेक्शन होने वाला है, समझ गए। इस चीज़ को ध्यान रखना, मॉक टेस्ट लगाओ, यही मैं बोलता हूँ। लास्ट में सारे को रिवीजन करो, हर दिन मॉक टेस्ट लगाओ, उसकी एनालिसिस भी करो, ठीक है। बात ये सारे भी ख़त्म हो गए। अब बात बहुत सारे comment navy M R S S R को लेकर मेडिकल के रिलेटेड बहुत सारे बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे थे कि मैं फिट हो पाऊँगा कि नहीं, वो अपने बारे में बता रहे थे बहुत सारे। तो सुनो ध्यान से यार, आप सब हो ना, कोई भी चीज़ में इतने ज़्यादा घबराना स्टार्ट कर देते हो ना, ये गलत चीज़ है, ठीक है ना। इतने ज़्यादा घबराओ नहीं यार। अगर आपको कोई किसी चीज़ में रीमेडिकल मिला है उसको देखो, ठीक होने की कोशिश करने की कोशिश करो, अगर नहीं होती है फिर भी आप एक बार वहाँ पर जाके देखो, कहीं आपका फिट हो जाए। अगर नहीं हुए तो ज़्यादा टेंशन लेनी नहीं है। जिस चीज़ में रीमेडिकल मिला है उस चीज़ को फिट होने की कोशिश करो, बाद में बहुत सारे आगे एग्जाम आपके बच्चे हैं। अब एक भाई का एक और ज़बरदस्त कमेंट आ रहा था कि भैया I N S Chilka में, मतलब ये कंफर्म वाला बच्चा कि वहाँ पे फ़ोन अलाउ है या नहीं है, ये सब बारे में आप पूछ रहे थे मेरे से। तो मैं एक चीज़ बता दूँ आपको, मैंने जितने भी रिव्यू, जितने भी वीडियो देखे, जो भी टीचर, जो भी ऑफिसर, वो सब बोल रहे थे फ़ोन अलाउ आपका नहीं है, ठीक है ना। वहाँ पे ट्रेनिंग के टाइम I N S Chilka में आपका फ़ोन अलाउ नहीं है, आप फ़ोन लेके नहीं जा सकते। अब बात ये भी बहुत सारी कि अगर फ़ोन अलाउ नहीं हुआ तो वहाँ पे बात कैसे करेंगे। देखो बात करने की बात रही तो आपको पब्लिक कॉल एक फ़ोन आता है ना, वो ना टेलीफोन, उससे बात कर जाएगी, टोकन मिलेगी तीन चार मिनट के लिए, ठीक है ना। आप बात कर सकते हो फैमिली वालों से। और जो मज़े आप हर दिन नहीं, सिर्फ सप्ताह में किसी एक दिन आपको बात करने का मौका मिलेगा, समझ गए। इस चीज़ को ध्यान रखो। और जब वहाँ से फ़ोन से पेरेंट्स से, अपने दोस्त से, अपने भाई से बात करोगे ना, बहुत ही ज़बरदस्त फीलिंग आती है यार। तो आपको लगेगा यार कुछ अचीव किया है, समझे, अच्छा लगता है, बस यही बोलना चाहूँगा, ठीक है ना। बाकी आप किसी भी चीज़ के लिए परेशान ना हो, ठीक है। बाकी जितने भी जो भी कष्ट होंगे झेल लेंगे, बाकी टेंशन लेने वाली कोई बात ही नहीं है। हमेशा स्वस्थ रहो, मस्त रहो, ठीक है ना। और एक चीज़ हमेशा याद रखना, चाहे कहीं भी कितने भी पोस्ट ऊपर हाई चले जाओ, चाहे सिलेक्शन हो जाए, घमंड मत करना कभी भी। जिस दिन आप घमंड करना स्टार्ट करेंगे ना, आपकी लाइफ वहीं से निगेटिव होना स्टार्ट हो जाएगी। इसलिए कभी भी घमंड बिल्कुल ना करो। अगर आपके सिलेक्शन हो गया, अगर किसी भाई का नहीं हुआ है तो उसको मोटिवेट करो, उसको इस प्रकार से बताओ कि यार तुम्हारा भी हो जाएगा, मेहनत करो। उसको अपने प्रिपरेशन के बारे में बताओ, वो अगर पढ़ना चाहता तो उसको बताओ, स्ट्रैटेजी बताओ, प्लान क्या करना है, ठीक है ना। किसी की हेल्प करने की कोशिश करो, अगर आप हेल्प नहीं कर सकते तो किसी के लिए बुराई भी ना करो, ठीक है ना। इस चीज़ को ध्यान रखना और अपने अंदर घमंड पैदा मत करो। ये लास्ट की जो कुछ बातें होती है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। बहुत सारे भाई इसको स्किप करते हैं, लेकिन लाइफ का मेन फंडा यही होता है। अगर ऊंचाई का सपना देखे हो ना तो ज़मीन से भी दोस्ती करके चलनी पड़ती है, क्योंकि उड़ने से पहले शुरू में ना ज़मीन पे ही रहना पड़ता है, समझ गए। इस चीज़ को ध्यान रखना। बाकी हमेशा मोटिवेट, सेल्फ मोटिवेटेड रहो, ठीक है ना, और खुश रहो, ठीक है ना। और अभी से ही ये शिष्टाचार अपने अंदर डालो कि डिसिप्लिन हमेशा रहो, ठीक है ना, और अपने देश और समाज के प्रति भी अग्रसर रहो किसी भी कामों को लेकर, ठीक है। ये बोलना चाहूँगा। बाकी आप एक चीज़ बताऊँ, टेंशन ज़्यादा लेनी नहीं है, अब दूर का कुछ सोचना नहीं है, ठीक है ना। आप बस मेरिट आएगा, फिर आपके ज्वाइनिंग टाइम भी आएगा, सब आएगा। और वो ज्वाइनिंग का वीडियो वो सारे होते हैं ना कि भैया कितने दिन के बाद ज्वाइनिंग होता है, ये सारे वीडियो बनाएंगे। पहले मेरिट तो आने दो, बाकी रीमेडिकल जितनी भाइयों का है उसका रीमेडिकल क्लियर भी होने दो, ठीक है ना। सब पे वीडियो बनेगी और भाई है, भाई की तरह हमेशा आपको सपोर्ट करते रहेंगे, ठीक है ना। तो अगर चैनल पे कोई भी भाई नए होते, होते हो, चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दो। और हाँ, एक और चीज़, एक भाई, भाई है मेरा, ठीक है ना, उसका चैनल मैं दूंगा, उसको सब्सक्राइब कर देना, ठीक है ना। ऐसे मैं एट द रेट करके डाल दूंगा, उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, बहुत मेहनत करता है, ठीक है ना। बहुत दिनों से मुझे कह रहा था, आज सोचा चलो यार किसी की भलाई करने में मुझे क्या आती है, ठीक है ना। तो हमेशा दूसरे को सपोर्ट करोगे, अगर आप किसी को सपोर्ट करोगे तो भी आ, तभी आपका कोई दूसरा सपोर्ट करेगा, समझ गए। तो इस चीज़ को ध्यान रखना। बाकी फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और हाँ, सब्सक्राइब और लाइक करके ही जाना, ठीक है ना। जय हिंद।